आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके contactor को स्टार्ट करने के बाद में इसमें से आवाज़ आ रही है तो उसे आप कैसे सही करेंगे। अगर मैं आपको बिल्कुल शॉर्ट तरीके में बताऊं कि contactor में से आवाज़ किन किन कारणों से आ सकती है, तो यहाँ पे मुख्य आपको तीन कारण देखने को मिलेंगे। पहला कारण होता है कि हमारे contactor की जो कॉइल है उसको प्रॉपर पावर सप्लाई नहीं मिलती है। इसका सिंपल सा मतलब यह है दोस्तों कि आपका जो भी contactor है, ये contactor कैसे काम करता है, इसकी वर्किंग काफी सिंपल होती है। हमारे सभी टाइप के contactor में आपको एक कॉइल लगी हुई देखने को मिलती है और उस कॉइल में हमें voltage देने होते हैं, जिसके कारण हमारा ये contactor स्टार्ट हो सके या फिर हम बोलते हैं हमारा contactor एनर्जाइज हो सके। और ये कॉइल को सप्लाई देने के बाद, मतलब हमारे contactor के स्टार्ट होने के बाद क्या होता है, आपको देखने को मिलेगा यह जो ऊपर का पोर्शन है ये हमारा नीचे की साइड जाके ऐसे फिक्स हो जाता है और इसके फिक्स होने से हमने जो यहाँ पर L one, L two, L three में जो सप्लाई दे रखी होती है वो हमें T one, T two, T three से मिल जाती है। तो contactor का काम सिंपल सा है। अभी हम बात कर रहे थे कि contactor में से हमें हमिंग साउंड क्यों आती है जब हमारे contactor का ये वाला भाग हमारा नीचे इस तरीके से टच होता है। तो इसके पीछे का पहला रीजन मैंने आपको बताया कि हमारे contactor को प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल पाती। प्रॉपर सप्लाई का मतलब सिंपल सा है, जैसे कि आपके contactor पर अगर लिखा हुआ है कि इसके A one A two terminal पे, मतलब कि इस contactor की कॉइल को ऑपरेट होने के लिए हमें 220 voltage चाहिए, तो आप चेक कीजिए कि contactor के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप उसकी कॉइल पर voltage दे रहे हो या नहीं दे रहे। दोस्तों यहाँ पर कॉइल को voltage प्लस माइनस दस पंद्रह परसेंट चलते हैं, मतलब जैसे इस contactor की कॉइल को मुझे 220 voltage देना है इसको एनर्जाइज कराने के लिए, तो अगर मेरे पास में voltage सिर्फ 200 के आसपास आ रहे, 190 के पास आ रहे, तो भी हमारी कॉइल जो है वो एनर्जाइज हो जाएगी। लेकिन अगर 190 से भी कम, जैसे 170, 160 आ रहे, तो उस केस में आपको इसे प्रॉपर पावर सप्लाई देनी है ताकि हमारी कॉइल अच्छे से एनर्जाइज हो सके और हमारा जो contactor लॉक होता है नीचे जाके ये अच्छे से लॉक हो सके। क्योंकि जो contactor में आवाज आने के पीछे मेन रीजन होता है वो हमारा यही होता है कि हमारा जो contactor का ऊपर का टर्मिनल है ये पीछे जाके अच्छे से लॉक हो रहा है नहीं हो रहा। और दोस्तों साथ ही में एक और बात मैं आपको बता दूं, जब आपके contactor में से चटर चटर की तेज आवाज आ रही है तो कई केसेस में जब हम चेक करते हैं तब हमें पता चलता है कि जिस पॉइंट पर हमारे contactor की कॉइल को सप्लाई दे रखी है ये वाला जो कॉन्टेक्ट होता है ये हमारा यहाँ से लूज रहता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसे प्रॉपरली टाइट करके भी चेक कर लेना है। तो यह भी हमारी पहला पॉइंट में ही कंसीडर होगा कि सबसे पहले हमें हमारे contactor की जो कॉइल है इसमें हमारे प्रॉपर voltage आ रहे नहीं आ रहे वो हमें देखना है। साथ ही साथ हमारा कनेक्शन कहीं लूज तो नहीं, हमें वो भी देखना है। इसके बाद में दोस्तों अगला रीजन क्या हो सकता है जिसकी वजह से आपका contactor साउंड कर रहा है, तो वो हो सकता है दोस्तों कि जिस कॉइल में हम पावर सप्लाई दे रहे हैं ना वो कॉइल तो कहीं हमारी खराब तो नहीं हो गई। क्या होता है दोस्तों, हमारा जो contactor होता है यह contactor कई समय तक कंटिन्यू चलने के कारण या फिर बार बार बंद चालू होने के कारण इसके अंदर की जो कॉइल होती है ना वो कॉइल हीट होती रहती है। वो कॉइल कहाँ होती है वो भी मैं भी आपको contactor खोल के दिखाऊंगा। तो वह जो हमारी कॉइल हीट होती है ना दोस्तों, वह कॉइल धीरे धीरे हीट होके उसका जो इंसुलेशन है वो इंसुलेशन खराब हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है हमारी जो कॉइल मैग्नेटिक फील्ड बनाती है, जिसके कारण हमारा ये कॉन्टेक्ट नीचे की साइड जाता है, वो उतने अच्छे से नहीं बना पाती और हमारे contactor के हेड को अच्छे से पीछे नहीं खींच पाती। तो आपको क्या करना है, आपको आपकी जो contactor की कॉइल है इसको चेक कर लेना है। contactor की कॉइल आप कैसे चेक करेंगे, तो सिंपल चीज है, आपके पास में multimeter तो हो गई, आपको सिंपली आपके multimeter को resistance पे ले जाके जोड़ देना है, मतलब जो ओम जहाँ पे चेक करते हैं वहां पे ले जाके रख देना है। और multimeter को resistance पे सेट करने के बाद में आपको आपके contactor के ए वन ए टू वाले पॉइंट पे resistance की प्रॉप्स को लीड को लगा लेना है।
जिससे हमें contactor कॉइल के resistance देखने को मिलेंगे। अभी जो मेरे resistance आ रहे हैं वो आ रहे हैं point five four seven kilo ohm, मतलब कि पाँच सौ सैंतालीस ओम के आसपास। तो अभी आपको यहाँ पे कैसे पता चलेगा कि आपकी जो कॉइल है वो सही है या फिर खराब है? तो दोस्तों जो resistance है जो मेरे को अभी यहाँ पे पाँच सौ सैंतालीस ओम दिखा रहा है, ये आपको कम ज्यादा देखने को मिल सकते हैं। बस आपको एक बात ये ध्यान रखनी है कि आपका जो resistance है कॉइल का वो हमारा स्टेबल तो है ना, मतलब अभी मुझे फिर पाँच सौ सैंतालीस, पाँच सौ पचास दिखा रहा है। आपको भी देखना है आपका जो भी resistance है वो कहीं बदल तो नहीं रहा, मतलब जैसे अभी पाँच सौ सैंतालीस है फिर बाद में एकदम से तीन सौ दिखा दे, दो सौ दिखा दे, तो उस तरीके से नहीं होना चाहिए। अब अगर आपकी कॉइल का जो resistance है वो बार बार बदल रहा है तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो कॉन्टेक्ट कॉइल है उसे रिप्लेस करना पड़ेगा, उसे चेंज करना पड़ेगा। उसे हम कैसे बदलेंगे उसे भी हम आगे जान लेते हैं। और कॉइल को बदलने के साथ साथ ही हम यह भी जान लेते हैं कि contactor में से जो आवाज आती है इसके पीछे का तीसरा मेन रीजन क्या है। तो दोस्तों हमारा जो थर्ड रीजन होता है वो होता है हमारे जो contactor होता है इस contactor के अंदर आयरन कोर होती है, वह आयरन कोर हमारी कार्बनाइज हो जाती है, इसके कारण भी आपको contactor में से आवाज देखने को मिलेगी। अब आपके contactor के आयरन कोर कहीं कार्बनाइज तो नहीं है, यह आप कैसे चेक करोगे? तो काफी सिंपल है, आपको आपके contactor को ओपन करना है। ओपन करने का तरीका सिंपल सा होता है, ज्यादातर contactor में तो आपको पीछे की साइड में स्क्रू देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पर मुझे एक स्क्रू देखने को मिल रहा है, इस स्क्रू को मैं यहाँ से ओपन करूंगा और इसी स्क्रू के दूसरी साइड में मेरे को एक और स्क्रू देखने को मिलेगा, तो मैं इस दूसरे स्क्रू को भी ओपन कर लूंगा। तो मैं बारी बारी हमारे इन दोनों स्क्रू को ओपन कर लूंगा और दोनों स्क्रू को ओपन करने के बाद में आप देखेंगे कि आपका जो contactor है यह contactor इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यह contactor ओपन होने के बाद में आपको क्या क्या चीजें देखने को मिल रही है, देखिए दोस्तों सबसे पहले जो हमारे ऊपर का contactor का पोर्शन है, जब आप इसको उल्टा करेंगे तो आपको यहाँ पर एक स्प्रिंग देखने को मिलेगी। हो सकता है स्प्रिंग आपको यहाँ पे ना देख के यहाँ पे देखने को मिले, तो एक तो आपको स्प्रिंग देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों हम जो स्टार्टिंग में देख रहे थे, जो हमारा एक मूविंग हेड देख रहे थे जो हमारा ऊपर नीचे हो रहा था, आपको यह भी पीछे की साइड से देखने को मिलेगा। जब हमारा ये मूविंग हेड ऊपर नीचे होता है आगे से प्लास्टिक का, तो क्या होता है हमारा पीछे जो है आयरन की कोर होती है ना, ये नीचे जाती है। जब मैं देखो इसको दबाता हूँ तो ये हमारा आगे की साइड आ जाता है। तो अभी आप देख सकते हो ये हमारा आयरन कोर ऊपर नीचे होती है। तो अब हमारा contactor काम कैसे करता है, तो मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि इसके अंदर एक कोयल लगी रहती है। देखिए ये आपको दिख रही है, ये हमारी कोयल लगी होती है। तो यह जो कोयल होती है ना, जब हम इस कोयल में यहाँ पर voltage देते हैं, जैसे इस कोयल पे लिखा है 220 voltage इसमें देना है, तो जब हम इसमें 220 voltage देते हैं तो क्या होता है हमारी कोयल यहाँ पे मैग्नेट बनाती है। और जब ये कोयल हमारी यहाँ पे मैग्नेट बनाती है तो इसके कारण हमारी जो आयरन कोर होती है ऊपर की साइड, यह आयरन कोर अपने आप क्या होगा, मैग्नेट आते ही उसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, मैग्नेट की साइड जाएगा, तो यह आयरन कोर हमारी कोयल की साइड में जाने की कोशिश करती है। और हमारी जो कोयल होती है इस कोयल के नीचे भी एक और आयरन कोर होती है जिसे हम फिक्स आयरन कोर बोलते हैं, और इस वाली को जो ऊपर वाली होती है इसे हम बोलते हैं मूविंग आयरन कोर। तो हमारी जो फिक्स आयरन कोर होती है इसके जाके हमारी ये वाली आयरन कोर चिपक जाती है जब हमारी कोयल मैग्नेट बनाती है। तो सबसे पहली चीज क्या हुई, हमें हमारी इस कोयल के voltage देखना है, हमने voltage देख लिया, voltage सही थे, तो अगली चीज हमें क्या देखनी होगी, इंसुलेशन चेक करना है। अगर इंसुलेशन खराब है तो आप क्या करेंगे, इस तरीके से contactor ओपन करेंगे और आप इस कोयल को मार्केट में लेके जाएंगे और सेम ऐसी ही कोयल आप वापस खरीदेंगे, क्योंकि जो कोयल होती है वो कोयल अलग अलग डिजाइन की होती है। तो आपको सेम कोयल वापस लाना है और contactor में फिट करना है। लेकिन अगर आपकी कोयल भी सही है तो आपको तीसरी स्टेज पे आना है, जो कि मैंने आपको बताया कि हमारी जो आयरन कोर होती है इस पे कार्बन आ जाता है, या फिर आप बोल सकते हो इस पे जंग आ जाती है, डर्ट आ जाती है। अब आखिर कार्बन क्यों आ जाता है, इसके पीछे का रीजन क्या है, तो वो भी मैं सिंपल सा बता दूं। तो दोस्तों सिंपल सा रीजन यही है कि हमारा जब ये contactor बार बार स्टार्ट बंद चालू होता है तो दोस्तों यह हमारी नेचुरल हवा में ही हो रहा है, मतलब हमारी जो नॉर्मल एयर है इस एयर में ही हो रहा है। अब हमारी जो एयर होती है इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर होता है, मॉइस्चर मतलब हमारी पानी की कुछ बूंदें होती है। अब जब मॉइस्चर हमारा इस आयरन के बीच में बार बार आता है तो हमारा यहाँ पे कार्बन आ जाता है। अभी जो ये आपको contactor दिख रहा है ये contactor बिल्कुल नया है, तो यहाँ पर आपको कोई भी कार्बन देखने को मिल रहा। लेकिन अगर आप किसी यूज contactor को खोलोगे तो आपको यहाँ पे बहुत काला काला डर्ट टाइप में मलबा देखने को मिलेगा। तो अगर वह ज्यादा डर्ट यहाँ पे आ जाती है, ज्यादा हमारा यहाँ पे कार्बनाइज आयरन हो जाता है, तो उस केस में हमारा जो मलबा आ गया है, जो डर्ट आ गई है, उसको हमें यहाँ से साफ करना पड़ता है। ये आपको कहाँ कहाँ साफ करना पड़ेगा, तो आपकी जो ये मूविंग आयरन कोर है इसके भी ये तीनों जो पॉइंट है इन तीनों को आपको साफ करना पड़ेगा, और आपकी जो फिक्स आयरन कोर है इसको भी आप इस तरीके से निकाल लेंगे और इसमें भी आपको यहाँ पे तीनों को रगड़ रगड़ के साफ करना पड़ेगा। अब सवाल आता है कि जो ये हमारी आयरन कोर है जिसपे कोरोजन आ गई है या फिर हमारा कार्बनाइज हो गया है, उसको हम साफ कैसे करेंगे। तो इसके लिए सिंपल सा हमारी कंपनी के अंदर हम जो फाइल यूज करते हैं किसी भी चीज को घिसने के लिए, उससे आप साफ कर सकते हो, या फिर इसके अलावा आपके पास में एमरी पेपर भी होगा, जो जीरो नंबर एमरी पेपर होता है, उससे आप इसको साफ कर सकते हो, या फिर आप सीआरसी से भी इसे साफ कर सकते हो। तो आप यहाँ पर एमरी पेपर करके सीआरसी लगा के इसे साफ कर सकते हो। और साफ करने के बाद में आप क्या करेंगे, वापस हमारे contactor का जो बेस है उसमें हमारी फिक्स आयरन कोर डालेंगे, फिर इसके ऊपर आप आपकी कॉइल को रख देंगे, और कॉइल रखने के बाद में आप क्या करेंगे, आपकी जो स्प्रिंग है इस स्प्रिंग को आप हमारी जो मूविंग आयरन कोर है इसके अंदर कुछ इस तरीके से घुसा देंगे, और बाद में हमारा contactor जो है हेड है उस हेड को हमारे contactor के बेस से सेट कर देंगे। और इसे सेट करने के बाद में आप डायरेक्ट स्क्रू मत लगाइए, पहले आप इस contactor का मूविंग हेड जो है इसको ऊपर नीचे करके देख लीजिए, ये बराबर ऊपर नीचे हो तो रहा है। अगर बराबर ऊपर नीचे हो रहा है मतलब हमारा जो contactor है वो contactor पूरी तरीके से अच्छे सेट है। अब आप क्या कर सकते हैं, आपका जो contactor के स्क्रू है इस स्क्रू को आप दोनों को टाइट कर लीजिए और बस आप इन स्टेप को फॉलो करके आपके contactor में जो भी आवाज आ रही है उसे सही कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज मुझे एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर अभी भी आपके मन में इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल वीडियो के सवाल रह गए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।